Mumbai में hit and run का एक मामला सामने आया है। घटना मुंबई के वर्ली इलाके की है। एक्सीडेंट में एक महिला की मौत हो गई है। ये दुर्घटना एट्रिया मॉल के पास हुई। एक लग्जरी कार ने स्कूटी पर सवार दो लोगों को टक्कर मार दी। रिपोर्ट के मुताबिक hit and run का आरोप एकनाथ शिंदे के गुट वाली शिवसेना नेता के बेटे पर लगा है। टक्कर मारकर आरोपी मौके से फरार हो गया। ये दुर्घटना 7 जुलाई की सुबह लगभग 5:30 बजे हुई। वर्ली के कोलीवाड़ा में रहने वाले प्रदीप नखवा अपनी पत्नी कावेरी नखवा के साथ मछली लेने ससून डॉक गए थे। दोनों स्कूटी पर सवार थे। मछली लेकर वापस के समय उन्हें एक BMW car ने पीछे से टक्कर मार दी। दैनिक भास्कर की रिपोर्ट के मुताबिक टक्कर इतनी जोरदार थी कि दोनों पति पत्नी गाड़ी की बोनट पर आ गिरे। प्रदीप तो किसी तरह बोनट से कूद गए, लेकिन उनकी पत्नी वहीं रह गई। आरोपी करीब 100 मीटर तक उन्हें घसीटता रहा। इस एक्सीडेंट में 45 साल की कावेरी नखवा की मौत हो गई, जबकि उनके पति प्रदीप को गंभीर चोटें आई हैं और वो हॉस्पिटल में फिलहाल एडमिट है। पति पत्नी को कार से टक्कर मारने का आरोप शिवसेना नेता rajesh शाह के बेटे mihir shah पर लगा है। rajesh शाह पालघर जिले में एकनाथ शिंदे गुट के पदाधिकारी हैं। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स का दावा है कि तेज गाड़ी चलाते समय मिहिर नशे में था। एक्सीडेंट से एक रात पहले उसने बार में बैठकर शराब पी। उसके बाद उसने ड्राइवर से जिद की कि उसे लॉन्ग ड्राइव पर जाना है और गाड़ी वो खुद चलाएगा। हालांकि एक रात पहले मिहिर जिस रेस्टोरेंट में मौजूद था, उसके मालिक करण शाह का कहना है कि मिहिर ने शराब नहीं पी थी और ना ही वो BMW से उनके रेस्टोरेंट आया था। रेस्टोरेंट मालिक ने और क्या कहा, खुद सुनिए।
जितना सर हमको आइडिया है, ये 11:08 को ये चार लोगों का ग्रुप आया था। वो लोग बैठे थे, वो लोग ने खाना खाया, ड्रिंक किया एंड 11:14 को बिल पेमेंट खत्म कर दिया था एंड 11:26 को they were out of the premises. ठीक है, जो लड़का मिहिर बोला जा रहा है उसने ड्रिंक भी नहीं किया है, खाली रेड बुल लिया है। ठीक है, वो डिटेल्स सीसीटीवी में पुलिस भी चेक कर रही है, उनके पास सारी डिटेल्स है और हमारे यहाँ से कोई इसका लेना देना नहीं।
कितने लोग?
सर, ये आए थे मर्सिडीज गाड़ी में, एक्सीडेंट हुआ है BMW, जब गए भी थे तभी भी मर्सिडीज गाड़ी में सर। तो हमारे यहाँ से गाड़ी, ड्राइवर, चालक किसी का कोई संबंध नहीं है। ये खाली दूसरे सब जो पॉलिटिकल चीज की वजह से एक रेस्टोरेंट ओनर को या हम रेस्टोरेंट को कंसिडर कर रहा है। As per law, as per norms हमने सब किया है और कुछ भी इसमें आउट नहीं।
घटना पर डीजीपी जोन 3 कृष्णकांत उपाध्याय ने क्या बताया, वो सुनिए।
प्रदीप नाखवा और उनकी पत्नी ये दोनों स्कूटी के से वर्ली कोड़ीवाड़ा की तरफ जा रहे थे। उसी दरमियान लैंडमार्क जीप शोरूम के सामने एक BMW car आती है और पीछे से उनकी स्कूटी को धक्का मारती है और इसमें जो जख्मी महिला है श्रीमती कावेरी नाखवा, जिनकी उम्र 45 साल है, उनको नायर हॉस्पिटल में उपचार के लिए ले जाते हैं, परंतु हॉस्पिटल में एडमिशन के पहले ही उनको मृत घोषित किया गया। राजश्री बिड़ावत, उसको हमने तपास के लिए आगे के इन्वेस्टिगेशन के लिए ताबे में लिया हुआ है और उसके साथ ही राजेश शाह, इस तरीके से दो व्यक्ति को इस गुने के इन्वेस्टिगेशन के बारे में हमने अभी तक अपने डिटेन किया हुआ है और उनसे पूछताछ जारी है।
आपको बताते चलें कि वर्ली पुलिस ने इस मामले में एफआईआर दर्ज कर ली है। पुलिस के मुताबिक टक्कर के दौरान आरोपी मिहिर गाड़ी चला रहा था और उसके बगल वाली सीट पर एक और शख्स बैठा था। ऐसा माना जा रहा है कि बगल में बैठा वो शख्स उसका ड्राइवर था। फिलहाल आरोपी के पिता राजेश शाह और ड्राइवर राजेशी बिदावत को हिरासत में ले लिया गया है। मामले में मिहिर को मुख्य और एकमात्र आरोपी बताया गया है। उद्धव ठाकरे गुट वाली शिवसेना नेता आदित्य ठाकरे ने पीड़ित परिवार से जाकर मुलाकात करी। उन्होंने एक पोस्ट शेयर करते हुए जानकारी दी कि आज वर्ली पुलिस स्टेशन का दौरा किया और वर्ली में हुए hit and run मामले की जांच कर रहे वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों से मुलाकात की। मैं hit and run के आरोपी के राजनीतिक झुकाव पर नहीं जाऊंगा, लेकिन मुझे उम्मीद है कि पुलिस आरोपी को पकड़ने और उसे न्याय के कटघरे में लाने के लिए तेजी से कार्रवाई करेगी। आशा है कि शासन द्वारा कोई राजनीतिक आश्रय नहीं मिलेगा। एमएलसी सुनील शिंदे जी और मैंने पीड़िता के पति श्री नखवा से मुलाकात की और उनसे वादा किया कि हम आरोपियों को न्याय दिलाने के लिए सब कुछ करेंगे। इस घटना पर महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे का बयान भी सामने आया है। उन्होंने कहा है कि इस मामले में किसी को भी बख्शा नहीं जाएगा, नियम के अनुसार सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
मुंबई में hit and run का जो घटना जो हुई है बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, दुखद है और मैंने पुलिस के साथ बात की है, मेरी बातचीत हुई है। इसमें कोई भी हो उसको एक नजरिए से देखा जाएगा, किसी को भी बख्शा नहीं जाएगा। कानूनी कार्रवाई जो है वो सब की जाएगी नियम के अनुसार। तो जो भी हो कानून के सामने सब बराबर है।
खबर को आपके लिए लिखा है हमारे साथी सुरभि ने। मेरा नाम है विभावरी। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए The Lallantop। शुक्रिया।